एक स्टूडेंट को कितने घंटे पढ़ाई करनी चाहिए इससे पहले हमें यह जान लेना बहुत ज़रूरी है कि एक स्टूडेंट को पढ़ाई करनी कैसे चाहिए, क्योंकि यूं तो आपको बहुत से स्टूडेंट मिल जाएंगे जो बताते हैं कि मैं 16-16 घंटे पढ़ाई करता हूं, पर वो हर बार फेल हो जाते हैं और किस्मत पर सारा दोष मकर बैठ जाते हैं। वहीं दूसरे स्टूडेंट सेवन टू एट घंटे पढ़ाई करके सफल हो जाते हैं। तो दोनों में ऐसा क्या अंतर था कि एक 16-16 घंटे पढ़ाई करके भी फेल हो गया और दूसरा सिर्फ सात आठ घंटे ही पकड़ सफल हो गया? तो जवाब यह है कि पहले वाले स्टूडेंट की 16-16 घंटे की पढ़ाई केवल दिखावा था। वो सिर्फ किताब खोलकर बैठ गया और मन कहीं और घूम रहा, दिमाग कहीं और चल रहा, किताब के सारे पेज पलटकर आखिर आखिर हो गया, पर ये सिर्फ सपनों में ही खोए हैं। एन ये सारा समय ये पाई में शामिल करते हैं कि मैंने इतने घंटे पाई की, पर ज़रा इनसे कोई पूछे कि बेटा आपने आज चौदह सोलह घंटे पाई की, पर आज पढ़ा क्या, तो जवाब देने में इनके पसीने छूट जाते हैं। दूसरे वाले स्टूडेंट की सात आठ घंटे की पाई असल में पाई है। वो जितने घंटे पढ़ता है उसका मन और दिमाग सिर्फ अपनी किताब और पाई पर होता है। वो अपने पाई वाले समय में से एक मिनट भी बर्बाद नहीं करता एंड इसी की वजह से वो समय पर खेल भी खेलता है, दोस्तों के साथ समय भी दे पाता है और पाई में भी सबसे आगे रहता है। इससे गलती से कोई पूछ दे कि आज क्या पढ़ा, वो क्वेश्चन, आंसर, लेसन और पेज न के साथ सारी डिटेल बताता है। तो इससे हमें यह समझ आता है कि एक स्टूडेंट को औसतन सात आठ घंटे पढ़ाई करनी चाहिए, पर शरीर के साथ साथ मन और बुद्धि भी पढ़ाई में शामिल होने चाहिए। तो यह सात आठ घंटे की पढ़ाई सोलह अठारह घंटे पढ़ाई करने वाले स्टूडेंट पर भारी पड़ेंगे। तो आपको अगर और ऐसी अमेजिंग वीडियोस चाहिए तो हमारे चैनल N.P.C. Education Hub को सब्सक्राइब करें। Thank you.